गरीब की मजबूरी नहीं समझते ये लोग।
ਡਾਇਮੰਡ ਦੇ ਪੀਸ ਨੇ ਕਰੋੜਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਨੇ ਆਉਂਦੇ ਕਿੱਥੇ ਡਾਊਨ ਮੁੰਡੇ।
इनाम जीतना चाहते हो? मेरे पास एक सवाल है, वो कौन आदमी है जिसकी खोपड़ी में साला पहली बार ये आइडिया आया था कि KL Rahul बहुत अच्छा कप्तान है, या फिर कि ये वाइस कैप्टन बना दो इसको, साला वो तो कांप जाता है भाई साहब, जिगरा कांप जाता है वो सोच के तो कि हमारा अगला कप्तान ये आदमी होगा। ये बहुत ब्रिलियंट बैट्समैन है, लेकिन जब ये कप्तान बनता है भाई साहब डिट्टो बाबर आजम बन जाता है, एकदम बाबर आजम बन जाता है ये आदमी। टक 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 टक। मैंने पहले ही कहा था, मैंने टॉस के टाइम ही कहा था लाइव में कि शिखर धवन भी वही स्टाइल से खेलेगा और राहुल भी उसी स्टाइल से खेलेगा। अगर एक अटैकिंग बैट्समैन इनके साथ होता, या तो शुभमन गिल होता या फिर ईशान किशन होता, तो उसमें शिखर के भी रन बन जाते लंबे और या फिर राहुल के लंबे बन जाते। तो ये जोड़ी ही गलत थी भाई। हम जानते हैं राहुल एक ही ओवर में कवर कर सकता है ये सारा का सारा मार्जिन, सिर्फ एक ओवर लगना है, छह बॉलें लगनी है, वो इतना कैपेबल है। लेकिन मैं राहुल की गलती यहां नहीं कहूंगा, वो हरामखोर जिंदा चाहिए भाई, जिंदा पकड़ना है, जिसके खोपड़ी में ये पहली बार आइडिया आया था कि ये आदमी कप्तान हो सकता है, वो आदमी चाहिए, जिंदा चाहिए। और thank you so much. Video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके खींच के रखो, काम ढील नहीं देनी। Thank you.
भटको चाहे जहाँ, काम होगा सिर्फ यहाँ।